हाय, मैं हूं ca gaurav sabharwal, a team commerce academy indore से, और इस video के अंदर हम बात करने वाले हैं ACCA vs ACA, जो कि Institute of Chartered Accountant of England and Wales की एक डिग्री है। आइए देखें। Welcome to another episode of career Tuesdays season 2.0। अगर आप पहली बार इस चैनल पे आए हैं तो मैं बता दूं कि ये एक COMPARISON video है जिसके अंदर हम एक एक करके देखते हैं कि दो कोर्सेज के बीच में डिफरेंसेस क्या हैं, एंड then finally आपके लिए कौन सा कोर्स सही रहेगा ये हम डिस्कस करते हैं फाइनल वर्डिक्ट के अंदर। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि ऐसे वीडियोस हम लगातार डालते रहते हैं और हर हफ्ते आप अपने फेवरेट टॉपिक के लिए वोट भी कर सकते हैं career tuesdays के पोल्स के अंदर। वोट करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब होना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ में इंस्टाग्राम पर भी हमें फॉलो करना मत भूलना, क्योंकि वहाँ पर बहुत जल्दी मैं लाइव आने वाला हूँ और लाइव आकर आपके सवालों के जवाब दिया करूँगा। फिलहाल आगे बढ़ते हैं हमारे इस COMPARISON के साथ। सबसे पहला जो डिफरेंस है वो है फील्ड ऑफ वर्क, कि किस एरिया में ये दोनों प्रोफेशनल्स काम करते हैं। दोनों में कॉमन क्या है पहले ये देखें। दोनों ही इंस्टीट्यूट यूके बेस्ड हैं और दोनों ही प्रोफेशन अकाउंट्स और ऑडिट फील्ड से हैं। अगर ACCA के बारे में आप थोड़ा डिटेल में जानना चाहते हैं तो आपको लिंक ऊपर दिख रहा होगा। फिलहाल हम देखते हैं कि दोनों में डिफरेंस क्या है, अलग क्या है। तो Institute of Chartered Accountants of England and Wales का जो डिग्री है उसे कहा जाता है ACA। UK के लिए इसे टेलर मेड किया गया है, यानी कि अगर हम यूके की बात करें तो वहाँ के लिए ये एक लोकल चार्टर्ड अकाउंटेंट है, ऐसा आप बोल सकते हैं। Please don't get me wrong, ये डिग्री भी ग्लोबली रिकॉग्नाइज्ड है तकरीबन 150 कंट्रीज़ के अंदर। इसके बारे में थोड़ी बात हम और आगे जाकर इस video में करेंगे। फिलहाल मैंने ऐसा क्यों कहा कि भाई ये लोकल चार्टर्ड अकाउंटेंट है यूके का, क्यों? क्योंकि पहले ही लेवल से यहाँ पर यूके टैक्सेशन के ऊपर बहुत स्ट्रॉन्ग फोकस किया जाता है। पहले ही लेवल से यहाँ पर यूके गैप यानी कि जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग पॉलिसीज़ जो लोकली अकाउंटिंग प्रैक्टिसेस यूके के अंदर फॉलो करी जाती हैं, इसकी भी पढ़ाई यहाँ पर कराई जाती है जो ACCA में नहीं होती। तो ACA एक वेल राउंडेड प्रोफेशनल है, यूके के लिए उसका कोर्स जो है ज़्यादा फोकस्ड है। वैसे ही अगर हम बात करें कि सर ACCA में क्या अलग है, फिर ACCA के अंदर ज़्यादा फोकस जो है मैनेजमेंट अकाउंटिंग, फाइनेंशियल एनालिसिस और फाइनेंशियल मैनेजमेंट के ऊपर ज़्यादा दिया हुआ है। कुछ चीज़ें दोनों में सेम है, जैसे कि दोनों में आईएफआरएस पढ़ाया जाता है और इसलिए मैंने कहा कि दोनों का ग्लोबल रिकग्निशन है। दोनों में ही ऑडिटिंग भी पढ़ाई जाती है और इसीलिए ACA और ACCA दोनों ही यूके के अंदर रहकर ऑडिट कर सकते हैं। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, ये देखते हैं कि भाई आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हैं कि नहीं। तो ACCA बहुत क्लियरली कहता है कि अगर आपने टेंथ क्लियर कर लिया है और आप एलेवेंथ के अंदर हैं तो भी आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। You don't have to wait until graduation. और वहीं अगर हम बात करें ACA की, तो स्टार्टिंग पॉइंट क्या होना चाहिए करियर का, ये उन्होंने क्लियरली नहीं बता के रखा है इंडियन कॉन्टेक्स्ट के अंदर। बट जितना मैंने पढ़ा मुझे यही समझ में आया कि ग्रेजुएशन आपका कंप्लीट होना चाहिए, क्योंकि ACA के अंदर जॉब के साथ साथ प्रोफेशन को परस्यू करना होता है एंड उसके लिए ग्रेजुएशन ज़रूरी है। एंड that means ACCA के अंदर एज एडवांटेज यहाँ पर है कि कम एज के अंदर भी इस प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन को आप शुरू कर सकते हैं और बहुत ही जल्दी एक प्रोफेशनल अकाउंटेंट बन सकते हैं। अगली हम बात करते हैं जॉब सिनेरियो की। तो अगर हम बात करें इंडिया के अंदर, तो इंडिया के अंदर तो बहुत ही मैं क्लियरली आपको बता सकता हूँ कि हैंड्स डाउन ACCA का ज़्यादा रिकॉग्निशन है। ACCA का जो इंस्टीट्यूट है काफ़ी एग्रेसिवली वर्क कर रहा है एम्प्लॉयर्स के साथ और स्टूडेंट्स के साथ इस प्रोफेशन को प्रमोट करने के लिए, और एम्प्लॉयर्स बहुत ही ग्लैडली एक्सेप्ट भी कर रहे हैं ACCA को। और वहीं पे ACA क्वालिफिकेशन के लोग भी मैंने इंडिया के अंदर काम करते हुए देखे हैं, जैसे बिग फोर के अंदर इस क्वालिफिकेशन को रिकॉग्नाइज किया जाता है। थोड़ा सा और कॉन्क्रीट इन्फॉर्मेशन जानने के लिए मैं लिंक्डइन पर गया और मैंने सर्च करना शुरू किया कि भाई इंडिया के अंदर जो ACA क्वालिफिकेशन वाले हैं वो कौन-कौन सी पोस्ट्स को होल्ड करते हैं। तो मेरी सर्च में मुझे ये पता लगा कि भाई बिग फोर के अंदर डायरेक्टर लेवल पोजीशंस होल्ड करते हैं ACA क्वालिफिकेशन के लोग। वैसे ये कंपनी बर्जर पेंट्स के डायरेक्टर भी ACA क्वालिफिकेशन के हैं। इसका मतलब Jobs हैं और बहुत हाई लेवल की पोजीशन होल्ड करते हैं इस क्वालिफिकेशन के लोग। इंडिया के अंदर Jobs हैं तो सही, मगर मेरा ऐसा ओपिनियन है, जितना मैंने रिसर्च किया, ACCA के Jobs अबंडेंटली अवेलेबल हैं, इसलिए ACCA एक एंट्री लेवल प्रोफेशन की तरह मुझे एक बेटर चॉइस लगता है। अब हम अब्रॉड की बात करते हैं तो अब्रॉड के अंदर तो दोनों का रिकॉग्निशन बराबर है। ACCA के अंदर 180 कंट्रीज़ के अंदर रिकॉग्निशन है और ACA के अंदर 150 कंट्रीज़ के अंदर रिकॉग्निशन अवेलेबल है। तो 150 कंट्रीज़ भी कम नहीं होती, बट हाँ ऐसा देखा गया है कि एशिया के अंदर ज़्यादा प्रेफरेंस ACCA को दिया जाता है। वैसे ही फटाफट हम बात करते हैं कमाई की कि सर अर्निंग कितनी होगी। देखिए मैं बड़ा क्लियरली बताता हूँ, अगर आपका ऑब्जेक्टिव यूके जाकर जॉब करने का है तो आप ACCA ना करें, आप ACA कर लें, वो एक बेटर ऑप्शन है आपके लिए, क्योंकि ऑलमोस्ट डबल कमाता है एक ACA as compare to ACCA जब वो यूके जाकर जॉब करता है। ऑब्वियस सी बात है, इसके लिए आपको वीज़ा और जॉब अपॉर्चुनिटी और स्पॉन्सरशिप भी मिलनी चाहिए। बट हाँ, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड की अगर हम बात करें तो आरओआई जो है इन दोनों की हमको सिमिलर देखने को मिलती है, क्योंकि पैकेजेस के अंदर कोई खास इनके फ़र्क नहीं होते आउटसाइड यूके। बट इंडिया की बात अगर हम करते हैं तो इंडिया के अंदर ACCA करने के अंदर तकरीबन चार एक लाख का खर्चा आता है, जिसमें आपकी कोचिंग फ़ीस, आपकी ACCA की फ़ीस, किताबों की फ़ीस सारी कुछ इंक्लूड हो जाती है। बट ACA अगर आप करना चाहेंगे तो वहाँ पर फीस थोड़ी सी आपकी ज़्यादा लग जाएगी, क्योंकि लोकल कोचिंग्स ACCA की तो अवेलेबल हैं मगर ACA की अवेलेबल नहीं है। एटलीस्ट मुझे तो नहीं मिली, आपको पता हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो एक्सपेंस ज़्यादा है मगर अर्निंग सिमिलर है, सेम तो नहीं कह सकते। तो आरओआई के अंदर यहाँ पर मैं कहूँगा कि ACCA थोड़ा सा बेटर है। अभी हम बात करते हैं दोनों के Exam pattern के डिफरेंसेस में। तो ACCA के अंदर देखा जाए तो यहाँ पर तीन लेवल हैं और तेरह पेपर होते हैं। फर्स्ट लेवल में तीन पेपर हैं, सेकंड लेवल में सिक्स पेपर्स हैं एंड फोर पेपर्स आपके फाइनल लेवल प्रोफेशनल लेवल के अंदर हैं। और वहीं पे अगर हम देखें ACA के बारे में तो यहाँ पर भी तीन लेवल हैं, बट यहाँ पर टोटल 15 पेपर्स हैं, 15 पेपर है, जिसमें से कि एक केस स्टडी होता है एडवांस लेवल के अंदर, फाइनल लेवल के अंदर। पहले लेवल के अंदर छः पेपर हैं, सेकंड में भी छः हैं और तीसरे लेवल के अंदर तीन पेपर हैं। अब ज़रा Exam pattern की बात भी कर लें। ACCA के अंदर फर्स्ट लेवल का exam pattern is multiple choice questions. Second level के अंदर भी एक पेपर कंप्लीटली एमसीक्यू है, बट बाकी के पेपर्स 60-40 या 70-30 के रेशियो के अंदर है, जिसमें से कि maximum portion multiple choice question को दिया गया है और बाकी डिस्क्रिप्टिव है। वैसे ही थर्ड लेवल के अंदर सारे पेपर्स जो हैं डिस्क्रिप्टिव रहते हैं। तीनों लेवल के अंदर एक बात कॉमन है, यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है, यानी कि हाँ डिस्क्रिप्टिव एग्जाम्स भी आपको टाइप करके ही देने होंगे। वहीं हम बात करें ACA की, तो भाई इनका जो पहला लेवल होता है उसे हम कहते हैं सर्टिफिकेट लेवल। इस लेवल के अंदर छः पेपर होते हैं। हर पेपर के लिए आपको डेढ़ घंटे का समय दिया जाता है और हाँ, ये भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं और हाँ, ये भी कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन हैं। सेकेंड लेवल यहाँ पर प्रोफेशनल लेवल कहा जाता है। यहाँ पर पांच पेपर जो हैं उसके अंदर आपको ढाई घंटे का समय दिया जाता है और केवल एक पेपर है वहाँ पर आपको तीन घंटे का समय दिया जाता है एग्जाम देने के लिए। यहाँ पर पेपर आपको डिस्क्रिप्टिव आते हैं एंड येस, यहाँ पर भी कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशंस ही आपको देने होंगे। और जो ACA के अंदर फाइनल लेवल होता है इसे हम कहते हैं एडवांस लेवल। यहाँ पर तीन पेपर होते हैं, दो सब्जेक्ट्स और एक केस स्टडी। जो दो सब्जेक्ट्स होते हैं ये पेपर देने के लिए आपके पास तीन घंटे का समय होता है और ये ओपन बुक एग्जाम्स होते हैं, यानी कि आप लिटरेचर किताब यहाँ पर ले जा सकते हैं और उनको रेफर कर सकते हैं अपने आंसर को देने के लिए। वहीं पे एक पेपर केस स्टडी होता है और इस केस स्टडी को सॉल्व करने के लिए आपके पास कुल मिलाकर चार घंटे होते हैं। And yes, all these exams are also computer based examination. Advance level के जो पेपर्स हैं वो साल में आप दो बार दे सकते हैं, जुलाई में और नवंबर में। और पहला जो लेवल है वो ऑन डिमांड होता है, यानी कि आप अपने सहूलियत से बुक करके इन पेपर्स को दे सकते हैं। और जो हमारा सेकंड लेवल है यानी कि प्रोफेशनल लेवल, यहाँ पर क्वार्टरली एग्जाम्स होते हैं सिवाय एक पेपर के जो सिर्फ साल में तीन बार होता है। सर्टिफिकेट और प्रोफेशनल लेवल पेपर्स को क्लियर करने के लिए आपको 55% मार्क्स स्कोर करने होते हैं। यही Passing Percentage एडवांस लेवल के लिए कम करके 50% कर दिया जाता है। जबकि अगर हम ACCA की बात करें तो वहाँ पर हर पेपर को इंडिविजुअली क्लियर करने के लिए आपको 50% मार्क्स चाहिए होते हैं। ACA कहता है कि सर्टिफिकेट और प्रोफेशनल लेवल क्लियर करने के लिए आपको हम चार अटेम्प्ट देंगे। चार अटेम्प्ट में आपने क्लियर नहीं किया तो आपको दोबारा से रजिस्टर करना होगा। जबकि एडवांस लेवल के अंदर नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स के ऊपर कोई लिमिट नहीं है, ऐसा रिस्ट्रिक्शन ACCA के अंदर नहीं है। अब बात करते हैं कि ठीक है सर, हमने कोर्स कर लिया, अब एग्ज़ाम हमको देना है और हम बैठे हैं इंडिया के अंदर, तो एग्ज़ाम देने के लिए सेंटर्स हैं कि नहीं हैं? तो ACCA की बात करें तो इतने सेंटर्स हैं कि आप काउंट नहीं कर सकते। और साथ ही साथ में इंडिया के अंदर ACCA ने एग्ज़ाम फ्रॉम होम यानी कि रिमोट एग्जामिनेशन का भी फैसिलिटी दे दिया है। इस बारे में अगर आप और इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो ये video का लिंक आपको ऊपर दिख रहा होगा, वहाँ आप देख सकते हैं। वहीं हम बात करते हैं ACA जो Institute of Chartered Accountant England and Wales का एक डिग्री है। इसका एग्ज़ाम अगर आपको इंडिया में देना है तो उसके लिए आपको ब्रिटिश काउंसिल के जो ऑफिसेज इंडिया के अंदर है, जो मोस्टली बड़े शहरों के अंदर ही है, वहीं पर आप जाके इसका पेपर दे सकते हैं। यानी कि एग्जामिनेशन सेंटर्स ACA के लिहाज से कम है। तो Ease of Examination को लेकर मैं कहना चाहूँगा कि एक पॉइंट यहाँ पर ACCA को दिया जा सकता है और इसे प्रेफर किया जा सकता है इन इंडिया ओवर ACA। अगली बात हम करते हैं ड्यूरेशन की कि सर कितना समय लगेगा दोनों कोर्सेज को करने के लिए। तो ACCA को कंप्लीट करने के लिए आपको दो से तीन साल लग सकते हैं और वहीं पे अगर आप ACCA कंप्लीट करने जाते हैं तो यहाँ पर आपको तीन से चार साल लग सकते हैं। समय ACA के अंदर हमें थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, बट ये कोई पॉइंट नहीं है जिसके अंदर मैं बोलूँ कि भाई ACCA बेटर है क्योंकि जल्दी हो जाता है। दोनों ही क्वालिफिकेशन का अपना एक अलग वैल्यू है। एक और बात जो हमारे दिमाग में आती है कि सर अगर हम परस्यू कर रहे हैं ACCA तो कितना परसेंट चांस है हमें क्लियर करने का। तो ACCA के वेबसाइट पे ही आपको पता चल जाएगा कि पिछले दस सालों के अंदर जो अलग अलग एग्जाम हुए हैं उनके अंदर पासिंग रेट कितना रहा है। बट हम एवरेज बोलते हैं फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट, कई बार ये कम होके थर्टी थ्री परसेंट भी देखा गया है। बट बहुत ही स्ट्रॉन्ग चांस होता है ACCA के अंदर क्लियर करने का। बट यहीं पे अगर हम बात करें ACA की तो यहाँ पे इनकी वेबसाइट पे लिखा गया है कि सेवेंटी टू एटी परसेंट चांस है आपका क्लियर करने का, यानी कि Success Rate ACA के अंदर ज़्यादा है। ये बताने के बाद भी मुझे पता है कि आप ये जानना चाहते होंगे कि सर मुश्किल कौन सा है, ये आप हमें बता दें। तो भले ही मैंने ACA का Passing Percentage, Success Rate आपको ज़्यादा बताया, मगर फिर भी ये एस्टैब्लिश्ड है कि ACA ज़्यादा डिफिकल्ट है। भाई यहाँ पर पंद्रह पेपर हैं, केस स्टडीज़ हैं और साथ ही साथ में ACA को आपको आर्टिकलशिप के साथ साथ करना पड़ता है। अब बात आती है प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस की। तो ACCA कहता है कि आपको तीन साल का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस का रिक्वायरमेंट है, जबकि ACA कहता है आपको 450 आवर्स का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस चाहिए। ये 450 आवर्स कंप्लीट करने में यूजुअली एक स्टूडेंट को तीन साल से चार साल के बीच में समय लग जाता है। मगर यहाँ पर एक ख़ास बात ACCA की ये है कि वो अपना प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट को लेके बहुत ही रिलैक्स्ड है। वो कहते हैं कि आप किसी कंपनी के अंदर जॉब कर सकते हैं, किसी CA के अंदर आर्टिकलशिप कर सकते हैं और इवन आपका टीचिंग का एक्सपीरियंस भी हम एज प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट में थोड़ा बहुत काउंट कर सकते हैं। ACA इस चीज़ को लेके बहुत स्ट्रिक्ट है, जैसे हमारा इंस्टीट्यूट ICAI बहुत स्ट्रिक्ट है। वो कहते हैं कि भाई आपको एक CA फर्म के अंडर ही आर्टिकलशिप करनी होगी और वही ACA के अंदर भी कहा जाता है कि आपको एक अप्रूव्ड ACA फर्म के अंडर ही अपना ट्रेनिंग खत्म करना होगा। तो अब आती है फाइनल वर्डिक्ट की बात, यानी कि आप अपने करियर के किस स्टेज पे हैं और इस हिसाब से आपको ACCA करना चाहिए या ACA को टारगेट करना चाहिए। आइए देखें।
कि अगर आप ऑलरेडी एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं और किसी कंपनी के अंदर काम कर रहे हैं तो सबसे बेस्ट तरीका है आप अपने एम्प्लॉयर से पूछ लें, जिस मल्टीनेशनल कंपनी में आप काम कर रहे हैं उन्हीं से पूछें कि सर ACCA ज़्यादा प्रेफर होगा या ACA ज़्यादा प्रेफर होगा प्रमोशन पाने के लिए। It's as simple as that. हाँ, एक पॉइंट तो बिल्कुल क्लियर है कि ACCA आपको एक डिस्टिंक्ट एज एडवांटेज दे देता है और ये एज एडवांटेज की वजह से अगर आप एक यंग एज पे हैं तो मुझे ऐसा लगता है ACCA ही आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि ACA हमारे चॉइस में ग्रेजुएशन तक नहीं आता। ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि अगर टारगेट कंट्री आपकी यूके है तो आपको ACA ही टारगेट करना चाहिए। अगर आप ICAI से यानी कि इंडिया के इंस्टीट्यूट से एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं या फिर आप ACCA हैं और अब आपने डिसाइड किया है कि हमें ACA भी बनना है, तो आपको सिर्फ और सिर्फ एडवांस लेवल के पेपर्स देने और एथिक्स मॉड्यूल क्लियर करना है और आप बड़े आराम से यूके के अंदर भी प्रैक्टिस कर पाएंगे। वैसे ही इस MOU का एक फ़ायदा मैं आपको और बता दूं कि अगर आपने ACCA किया है तो ICAI आपको कोई एग्जेम्पशन नहीं देगा, यानी कि आपको CA इंटरमीडिएट से ही शुरू करना होगा। एक ACA अगर इंडियन चार्टर्ड अकाउंटेंसी करना चाहता है तो टैक्सेशन के कुछ पेपर देकर वो institute of chartered accountant of India की भी प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन होल्ड कर सकता है। आपको अगर ऐसा कुछ लगता है मैंने कुछ इस video के अंदर मिस किया है या आप कुछ वैल्यू ऐड करना चाहते हैं इस video में, प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें। video पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें। अभी के लिए इतना ही। आपके ca gaurav sir आपको नेक्स्ट video में मिलेंगे।